मुश्किलों का कुछ इस कदर सामना करो ताकि जीते तो भी इतिहास बन जाए और हारे तो भी इतिहास बन जाए। Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows के ऊपर। और आज की बेहतरीन सुबह की शुरुआत हम लोग बेहतरीन कोट के साथ में करते हैं। आप अपनी मंजिल को पाने के लिए हर दम जो है वो प्रयासरत रहते हैं, हर एफर्ट, हर संघर्ष को झेलने के लिए आप लोग तैयार रहते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि जब आप लोगों ने उस मंजिल को पाने की ठानी थी और इस संघर्ष के दौर से आप लोग गुजर रहे हैं, तो जब भी आप लोगों का रुकने का मन करे तो ये सोचिएगा कि जब आप लोगों ने इसकी शुरुआत की थी तो क्या केवल यही सोचा था कि हम बीच रास्ते में इसको छोड़ देंगे? ये तो नहीं सोचा होगा। इसलिए आप जो है वो हर वक्त मंजिल के बारे में सोचिए कि उस मंजिल तक कैसे पहुंचा जाए। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज के सेशन की, और बहुत ही बेहतरीन सेशन जो है वो शुरू होने वाला है। चलिए 17 जून 2021 के करंट अफेयर हम लोग शुरू करते हैं और सबसे पहले इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज कवर करते हैं। फाइनल से पहले संक्रमित पाए जाने पर मिलेगा रजत पदक, सिल्वर मेडल जो है वो दिया जाएगा। देखिए अभी टोक्यो के अंदर ओलंपिक आयोजित किए जाने वाले हैं। अब यदि मान लीजिए कोई खिलाड़ी फाइनल के अंदर पहुंच गया है, मतलब सेमीफाइनल तक वो पहुंच गया है और सेमीफाइनल का मैच भी उसने खेल लिया है, अब वो फाइनल के अंदर पहुंच गया है, तो अब उसका सिल्वर मेडल जो है वो पक्का हो जाएगा। यदि वो कोविड से संक्रमित हो गया है तो भी उसको मेडल जो है वो दिया जाएगा। अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के बीच वर्षों पुराना व्यापारिक विवाद जो है वो खत्म हो चुका है। क्या था ये विवाद कि जितने भी ये प्लेन निर्माता जो कंपनियां हैं जैसे बोइंग है, तो इनके लिए कितनी सब्सिडी प्रोवाइड की जाए ये डिसाइड नहीं हो पा रहा था अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के बीच में। अब जो है वो डिसाइड हो गया है कि कितनी सब्सिडी दी जाएगी और ये विवाद भी समाप्त हो चुका है। आतंकी फंडिंग के लिए धन जमा कर रहे पाक संगठन, पाकिस्तान ने वहां के पवित्र स्थान को भी नहीं छोड़ा है और वहां पर पैसा इकट्ठा करना शुरू कर दिया है आतंकी फंडिंग के लिए। तो पाकिस्तान में ये कोई नई बात नहीं है, इससे पहले भी इन संगठनों को जो फंडिंग की जाती है उसमें मस्जिदों का कई बार सहारा लिया जाता है। 3 वर्षों में एथेनॉल उत्पादन दोगुने दोगुना पर पहुंचाने का सरकार का लक्ष्य है। देखिए हम लोग एथेनॉल को इतना प्रीफर कर क्यों रहे हैं आखिरकार, ये सोचने की बात है। हम लोग पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के लिए दूसरे देशों पर निर्भर हैं वही जो है निर्भरता उसको कम करने के लिए एथेनॉल को हम लोग बढ़ाना चाहते हैं। किसके अंदर? पेट्रोलियम पदार्थ के अंदर। जैसे आप लोग पहले देखते होंगे कि ई ट्वेल्व, ई फिफ्टीन ये जो है ये परसेंटेज फिक्स रहती थी, तो एथेनॉल की परसेंटेज जो है वो ट्वेल्व परसेंट, अब जो है वो ई शुरू होगा कितना? ट्वेंटी परसेंट। तो 2023 तक हमारा लक्ष्य है कि हम लोग पेट्रोल के अंदर बीस प्रतिशत तक एथेनॉल को मिक्स करें और एथेनॉल का जो निर्माण है वो सड़ी गली जितनी भी वस्तुएं हैं जैसे गेहूं है, ठीक है, यहां तक कि गन्ना है, उनसे एथेनॉल का उत्पादन किया जाता है। ट्विटर का इंटरमीडिएरी का दर्जा जो है वो खत्म हो चुका है। देखिए ट्विटर और भारत सरकार के बीच में कई विवाद हुए हैं, यहां तक कि ट्विटर ने अपना अधिकारी भी नियुक्त नहीं किया था और भारत के द्वारा यह भी कहा गया था कि आप ग्यारह सौ अठहत्तर जो अकाउंट है उनको डिलीट कर दीजिए, लेकिन फिर भी ट्विटर इस चीज के लिए राजी नहीं हुआ। आगे हम लोग क्वेश्चन में देखेंगे कि यहां पर ट्विटर और भारत सरकार के बीच में क्या विवाद है और कौन सी समिति का गठन भी किया गया है। संकट काल में सेना की जरूरत पूरी करेगा फ्रेट कॉरिडोर। देखिए सबसे पहले यह समझिए कि what is freight corridor. Freight corridor क्या होता है कि एक स्पेसिफिक एक माल वाहक ट्रैक जो है वो निर्मित किया जाता है और ऐसा ट्रैक हरियाणा के रेवाड़ी से लेकर और राजस्थान के फुलेरा तक निर्मित किया गया है। ठीक है, तो ये फ्रेट कॉरिडोर क्या करेगा कि जितने भी मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं उनको एक जगह से दूसरे जगह, मान लीजिए कि किसी दूसरे देश के साथ में कोई युद्ध छिड़ता है या फिर सामान्य परिस्थितियों के अंदर भी ये सामान जल्दी पहुंचाना है तो ऐसे फ्रेट कॉरिडोर काम में आते हैं। बिजली सब्सिडी भी किसानों के खातों में देने की तैयारी। देखिए यहां तक कि जो किसान काम में लेते हैं, बीज काम में लेते हैं, खाद काम में लेते हैं, इनके लिए सब्सिडी पहले से ही किसानों के खाते में जाती है, लेकिन अब जो है जो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर सब्सिडीज दी जाएगी वो भी अब किसानों के खातों में सीधी पहुंच जाएगी। ठीक है, इसी को हम लोग कहते हैं DBT, direct benefit fund transfer. और ये क्यों किया गया है? क्योंकि बिजली को लेकर कई जो है वो अनियमितताएं सामने आई थी और इसलिए सब्सिडी किसानों के खातों में सीधी ट्रांसफर कर दी जाएगी। इतावली नौ सैनिकों पर दो भारतीय मछुआरों की हत्या का मुकदमा सुप्रीम कोर्ट ने किया बंद। देखिए दो हज़ार बारह की एक घटना है, एक जहाज जो था वो सिंगापुर से जा रहा था कहां पर? इजिप्ट के अंदर। बीच में आता है भारत और जैसे ही वो लक्षद्वीप के नजदीक से गुजर रहा था तो फिर उस जहाज के नजदीक कई नाविक जो है मछुआरे वो आते हैं, लेकिन इस जहाज के अंदर दो सैनिक जो थे इतावली मतलब इटली से उनका संबंध था, वो भी तैनात थे। उन्होंने समझा कि सोमालिया से जो भी पायरेट्स जो हैं उन्होंने यहां पर धावा बोल दिया है, मतलब वो कब्जा करने के लिए आ रहे हैं, हमला उन्होंने कर दिया है, इसीलिए उन्होंने ये समझकर दोनों आ, दोनों जो सैनिक थे उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी और मछुआरों को इन्होंने क्या कर दिया, इनको खत्म कर दिया। और यही केस जो था वो 2012 से चलता हुआ आ रहा है, कहां पर, 2021 में, और अब जो है ये केस खत्म हो चुका है। सरकार ने, मतलब सुप्रीम कोर्ट, सॉरी सरकार नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने इनके ऊपर 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है और इसको तीन पार्ट के अंदर बांट दिया है, 4 करोड़, 4 करोड़ और 2 करोड़ के अंदर, ठीक है। तो वहां पर दो मछुआरे जो थे इनके परिवारों को 4-4 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इसके साथ में ही जो नौका को संचालित कर रहा था, जो नौका को चला रहा था, उसको भी क्या किए जाएंगे, 2 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। भारत ने सैन्य पुलिस में नेपाली महिलाओं की भर्ती का रास्ता खोला। नेपाल की जितनी महिलाएं हैं वो अब इंडियन आर्मी के लिए, आर्मी की जो पुलिस है उस डिपार्टमेंट में अप्लाई कर सकती हैं यदि इन्होंने 10वीं पास किया है और इसके साथ में ही उनकी एज लिमिट जो है वो 21 वर्ष तक है तो वो अप्लाई कर सकती हैं। और ये भारतीय सेना पुलिस के अंदर पहली बार ऐसा देखा जाएगा। कमजोर पड़ा मानसून, अभी और करना होगा इंतजार। मानसून आता क्यों है? जैसे जैसे लो टेम्परेचर जो है, सॉरी लो प्रेशर जो है वो बढ़ता जाता है, प्रेशर जो है वो होता है कम और टेम्परेचर होता है हाई, जिसके कारण क्या होता है कि तिब्बत का जो पठार है वहां पर लो प्रेशर का एक एटमॉस्फेरिक कंडीशन क्रिएट होती है। लेकिन अभी वो प्रेशर इतना बन नहीं पाया है, अब जो है वो मानसून थोड़ा और लेट हो सकता है। आप जो है वो हमारे सितारे हैं, ठीक है। तो आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज जो है वो अवेलेबल करवा दिए गए हैं हमारी ऐप के ऊपर। जाइए आप लोग विजिट कीजिए, बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज बैंकिंग के लिए हैं। यहां तक कि एनसीईआरटी जो है पॉलिटी हिस्ट्री ज्योग्राफी की वो भी आप लोगों के लिए अपलोड कर दी गई है। आप लोगों के कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, आप लोग मुझे इंस्टा पर पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही आप लोग को डेली जितने भी क्वेश्चंस हैं उनका क्विज जो है वो मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर अवेलेबल करवा दिया जाता है और इसकी pdf जो है विथ आंसर्स वो भी आप लोग को अवेलेबल होती है टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो चलिए सबसे पहले हम लोग 16 जून के current affairs को रिवाइज कर लेते हैं। यूनेस्को की साइंस रिपोर्ट के अनुसार भारत रिसर्च फील्ड में जीडीपी का कितना प्रतिशत खर्च करता है, तो वो है 0.7%। भारत व जापान के बीच हिंद महासागर में कौन सा युद्धाभ्यास आयोजित किया जा रहा है, तो वो कौन सा है, जिमेक्स जो है एक्सरसाइज ये की जा रही है। हाल ही में तुलु भाषा को संवैधानिक दर्जा देने की मांग उठ रही है, ये किन राज्यों की है, तो वो है कर्नाटक और केरल। भारत में कोविड 19 की वैक्सीन से पहली मौत किस कारण दर्ज की गई है, तो वो की गई है एनाफाइलैक्सिस के कारण की गई है। भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 6000 बिलियन डॉलर। भारत में पहली बार कॉफी की नई प्रजाति जो खोजी गई है वो अंडमान निकोबार पर खोजी गई है। हाल ही में जी सेवन देशों के द्वारा चीन की जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इसको टक्कर देने के लिए कौन सी योजना जो है वो घोषित की गई है, वो है बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड। सरकार ने 15 जून 2021 से सोने पर हॉलमार्क जो है इसको क्या कर दिया है, इसको इंप्लीमेंट कर दिया है, कंपलसरी कर दिया है। हाल ही में चीन के द्वारा सेंझाउ 12 रॉकेट से मानव अंतरिक्ष उड़ान घोषित की गई है। यह कहां से छोड़ी जाएगी? तो गोबी डेजर्ट जो है वहां से इसको छोड़ा जाएगा, जो कि एक कोल्ड डेजर्ट है। युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान किस राज्य सरकार की पहल है? तो वो किसकी है? मध्य प्रदेश सरकार की। ये हमारा 16 जून का StudyGlows क्वेश्चन था। सतत विकास लक्ष्य में दूसरे स्थान पर कौन से दो राज्य रहे हैं? तो आप लोग इसमें याद कीजिएगा, हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु जो है वो इसमें दूसरे स्थान पर रहे हैं, जबकि फर्स्ट पोजीशन पर कौन है? वो है केरला, और लास्ट पोजीशन पर कौन है? वो है बिहार। बढ़े हम लोग आगे। चलिए, आज है 17 जून और बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर की शुरुआत हम लोग करते हैं। ये मान के चलिएगा कि मेरे जो करंट अफेयर हैं ये थोड़े से डिफरेंट जरूर रहते हैं, लेकिन आपको विश्वास तब होगा जब UPSC या फिर पीसीएस के अंदर आप इन क्वेश्चंस को देखेंगे, तब तो आप लोग मान जाएंगे कि हाँ सर, आपने जो हमारे पीछे मेहनत की है वो कहीं ना कहीं सक्सेसफुल है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर को। सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट किस राज्य का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है जिसके तहत semi high speed railway corridor का विकास किया जाएगा? देखिए, ये जो योजना है वो तो आप लोग समझ लीजिए कि ये तो किसकी है, केरल सरकार की योजना है। देखिए, सबसे पहले आप लोग ये समझिए कि यहां पर semi high speed railway corridor, मतलब सेमी हाई स्पीड मतलब हाई स्पीड से थोड़ा सा तो कम है, ये तो बात ठीक है, लेकिन केवल ये रेलवे के लिए ही डेडिकेटेड एक कॉरिडोर है जिसके तहत किया क्या किया जाएगा, यहां पर पैसेंजर जो हैं वो one destination to another destination जो है वो ट्रेवल करेंगे और ये ट्रेवल का टाइम पीरियड भी काफी कम हो जाएगा। चलिए समझते हैं हम लोग इसके बारे में कि कितने किलोमीटर है और कहां से कहां तक ये चलेगी। यहाँ पे आप लोग न्यूज देख सकते हैं द इंडियन एक्सप्रेस की, Kerala silver line project feature and challenges of the ambitious railway line. तो बहुत ही बेहतरीन ये है और इसमें आप लोग देख सकते हैं कि 63,940 करोड़ रुपए का क्या है ये प्रोजेक्ट है। वहां के कई जो एमएलएज हैं वो इस चीज का ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं कि क्या इतना बड़ा प्रोजेक्ट इतनी जल्दी खत्म हो सकता है। तो ये केरल का one of the biggest infrastructure project है जिसमें तिरसठ हजार नौ सौ चालीस रुपए तिरसठ हजार नौ सौ चालीस करोड़ रुपए जो है वो इसके अंदर खर्च होंगे। तो समझते हैं हम लोग कि ये क्या प्रोजेक्ट है। देखिए, सबसे पहले तो केरल का जो सदर्न मोस्ट जो एरिया है उसको नदन यानी कि कासरगोड से, तिरुवनंतपुरम से कासरगोड को कनेक्ट करने के लिए ये सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट जो है वो शुरू किया गया है केरल गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि कितना किलोमीटर है, पांच सौ उनतीस पॉइंट पैंतालीस, बहुत लंबा जो है ये कॉरिडोर है। इसके साथ में ही ये 11 डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करेगा।
और 11 रेलवे स्टेशन जो हैं वो इसके ऊपर बनाए जाएंगे। चलिए, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि ठीक है सर, तो क्या ये पहली बार ही ऐसा, पहले वहां पे कोई ट्रेन्स वगैरह नहीं चलती थी? नहीं, चलती तो थी, लेकिन वहां पर उनकी स्पीड जो थी वो इतनी नहीं थी। इसके साथ में ही वो बार बार स्टेशन पे रुक के जाती थी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसकी लोकेशन। सबसे पहले लेंथ देखिए 532 किलोमीटर है, 11 डिस्ट्रिक्ट को ये कवर करेगा। इसके साथ में इसकी स्पीड देखिए 200 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। इसका जो टाइम पीरियड है वो 2020 से 2024, मतलब 2020 तो कोविड 19 के कारण निकल गया, तो 2021 से इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया है। यहां पे आप लोग देख सकते हैं कि केरल के अंदर कासरगोड जो है ये बिल्कुल नदर्न के अंदर है, जबकि तिरुवनंतपुरम केरल की जो कैपिटल है वो बिल्कुल साउथ के अंदर है, तो दोनों को ये कनेक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे रेलवे स्टेशन जो है स्टॉपेज वो भी इसके दिए हुए हैं। चलिए इस मैप में हम लोग देख लेते हैं। बिल्कुल वेस्टर्न घाट जो है यहाँ पर ये है तिरुवनंतपुरम और यह है कासरगोड, तो दोनों को ये कनेक्ट करेगा। देखिए बिल्कुल किनारे पर ये चल रही है। यहाँ पे आप लोगों के लिए मैं एक चीज बता दूं कि लक्षद्वीप लक्षद्वीप जो है वो भी केरल की जुडिशरी के अंदर ही आता है। तो अभी रिसेंटली जो भी विवाद चल रहा था लक्षद्वीप के ऊपर वो केरल की जुडिशरी के अंदर आ गया। यहां तक कि जो अभी हम लोग बात कर रहे थे इतावली सैनिकों के बारे में, इटली के जो नौसैनिक थे उनका केस भी सबसे पहले केरल के हाई कोर्ट के अंदर ही चला था, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसकी डेडलाइन जो है वो 2025 कर दी गई है। 2000 पहले 20 से 24 तक थी, लेकिन कोविड के कारण 21 से अब 25 इसको कर दिया गया है। तो ये केरल और केरल गवर्नमेंट और the union ministry of railways के बीच में क्या है, वेंचर है। तो आप लोग याद रखना सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट किसका है, यह है केरल का। तो केरल की एक कौन सी नदी है जो लगातार रंग परिवर्तन कर रही थी? देखिए आप लोगों ने सुना होगा कि पेरियार नदी, पेरियार नदी जो है वो केरल के अंदर बहती है और अरब अरब सागर के अंदर जाके गिरती है। लेकिन रंग परिवर्तन क्यों किया? आप लोगों ने एक चीज और सुनी होगी, यूट्रोफिकेशन, ठीक है। तो यूट्रोफिकेशन के अंदर क्या होता है कि जितनी भी एल्गीज हैं उनको ज्यादा ही न्यूट्रिशन मिलता है। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास में कोई पौधा है, उस पौधे को ज्यादा ही हम लोग खाद वगैरह दे रहे हैं तो वो क्या होगा कि वो जल्दी ही जो है वो ग्रो कर जाएगा। वैसे ही एल्गीज जो हैं उनको क्या दिया जाता है, ज्यादा पोषण जो है। जैसे मान लीजिए कि पानी जो है वो ज्यादा गंदला हो गया है, खराब हो गया है, तो ऐसी कंडीशन जो है वो तो एल्गी के लिए सुटेबल है। अब वहां पर क्या होगा कि उनकी ग्रोथ ज्यादा होगी, ग्रोथ ज्यादा होने से जब वो एल्गीज धीरे धीरे खत्म होने लगेगी तो वहां से नदी का रंग जो है वो परिवर्तन होने लगेगा। तो आप लोग नदी का नाम याद रखना, वो है पेरियार रिवर। स्मार्ट किचन परियोजना किस राज्य की है? तो ये भी किसकी है, ये है केरला की। इसमें क्या होगा कि जितनी भी महिलाएं हैं उनको किचन को बनाने के लिए सरकार के द्वारा एक लोन जो है वो प्रोवाइड कराया जाएगा। भारत में पहली बार सैन्य पुलिस में किस देश की महिलाओं को भर्ती करने का फैसला लिया है? तो वो है नेपाल। अब आप लोगों को ये क्वेश्चन मन में आ रहा होगा कि सर क्या नेपाल ही हमारे लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है? देखिए, नेपाल को अभी इंपॉर्टेंस देना इसलिए जरूरी है क्योंकि नेपाल जो है वो चाइना और इंडिया के बीच में फंस गया है। एक तरफ से चाइना जो है वो उसे पुल करता है, जबकि इंडिया जो है वो उसे पुल नहीं करता, क्योंकि नेपाल से हमें इतना ज्यादा कोई बेनिफिट होता नहीं है, लेकिन नेपाल से हमारे रिलेशन जो है वो काफी पुराने हैं। ठीक है, तो अब क्या है कि नेपाल और भारत के बीच में, जैसे आप लोगों ने सुना होगा उत्तराखंड के अंदर है काला पानी, इसके साथ में है लेपुलेख, ठीक है, और फिर है लिम्पियाधुरा। तो ये तीन जगह जो हैं वो भारत और नेपाल के बीच में डिस्प्यूटेड हैं। तो नेपाल की जो महिलाएं हैं उनको सेना के अंदर भर्ती किया जाएगा, लेकिन इसके लिए कंडीशन है। सबसे पहले इनकी जो एज ग्रुप है वो 16 से 21 साल के बीच में होनी चाहिए। इसके बाद में ही इनकी एजुकेशन जो है वो मिनिमम टेंथ पास जो है ये होनी चाहिए। ठीक है, और ये आवेदन कब तक कर सकती हैं? तो यदि आपका कोई फ्रेंड नेपाल में रहता है तो आप लोग बता सकते हैं उसको कि 20 जुलाई जो है वो इसकी लास्ट डेट है। तो क्या हम लोग केवल नेपाल को ही अलाउ करते हैं? यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टाइम्स ऑफ इंडिया का ये न्यूज़ है, और यहाँ पे आप लोग देखिए कि पहली बार ये हो रहा है कि इंडियन आर्मी के अंदर जो वैकेंसीज हैं वो नेपाली वुमेन के लिए यहाँ पर क्लियर की गई है। ठीक है, तो क्या हम लोग केवल नेपाल को ही अलाउ करते हैं? देखिए नहीं, नेपाल को ही नहीं, इसके साथ में हम लोग देखिए नेपाल है, भूटान है और फिर तिब्बत है। इसके साथ में ही जो भारत में रहते हैं, ठीक है, नेपालीज हैं, भूटानीज हैं, उनको क्या किया जाता है, आर्मी के अंदर रिक्रूट किया जाता है। यहाँ तक कि इनके जो पूर्वज थे जो कि इन सेनाओं के अंदर, जो इंडियन आर्मी के अंदर शामिल थे, उनके जो बच्चे हैं उनको भी इनवाइट किया जाता है कि आप भी आर्मी में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, इसके साथ में ही आईएमए यानी कि इंडियन मिलिट्री एकेडमी जो है वहां पर Pakistan, Burma, Sri Lanka, Kenya, Thailand, Uganda, Tanzania, Zambia, Malawi, Democratic Republic of Congo, Ethiopia, Vietnam, ऐसे कई देशों के जो पर्सोनल्स हैं उनको भी वहां पे ट्रेनिंग दी जाती है और उनको भी जॉब जो है वो ऑफर की जाती है। लेकिन यहां पर एक समस्या बहुत बड़ी है। देखिए यहां पर समस्या यह है कि जब भी उनको आईएमए के अंदर ट्रेनिंग दी जाती है तो वो आपस में लड़ भिड़ते हैं। ठीक है, तो ये न्यूज़ आप लोग देख सकते हैं, 5 मार्च 2021 की ये न्यूज़ है। लेकिन दो दिन पहले भी एक न्यूज़ सामने और आई थी कि आईएमए के अंदर इंडियन, अ, इंडियन आर्मी के जो पर्सनल्स हैं वो, कैडेट्स हैं वो, और फॉरेन एक मिलिट्री थी जो कि ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे आई थी, उन दोनों के अंदर क्या हो गई थी, झड़प हो गई थी। पहली एशिया प्रशांत साइबर सुरक्षा परिषद की शुरुआत किस कंपनी के द्वारा शुरू की गई है? तो आप लोग याद रखना वो है बिल गेट्स की कौन सी, माइक्रोसॉफ्ट जो कंपनी है इसके द्वारा ये शुरू की गई थी। ठीक है, तो बिल गेट्स और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन जो है ये भी एक काफी बेहतरीन काम करता है और इनके बीच में अभी डाइवोर्स का केस जो है वो चल रहा है। किसके बीच में? माइक्रोसॉफ्ट के। देखिए रिसेंटली आज की ये न्यूज़ है, आप लोग पेपर के अंदर देखना कि बिल गेट जो है इन्होंने इन्होंने इतनी ज़मीन जो है लैंड एक्यूपाइड कर रखी है, बहुत सारी लैंड जो है वो खरीद रखी है और इस चीज़ के अंदर ये जो है वो काफ़ी आगे निकल चुके हैं। डब्ल्यू एच ओ से मान्यता प्राप्त करने वाली चीन की दूसरी वैक्सीन, तो पहली जो वैक्सीन थी वो कौन सी थी? सीनोफार्म थी, जबकि दूसरी जो वैक्सीन बनी है वो कौन सी बनी है? सीनोवैक। क्या आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि इंडिया की ऐसी कौन सी वैक्सीन है जिसको डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मान्यता प्राप्त है? ठीक है, मैं क्वेश्चन वापस रिपीट कर देता हूं, आप लोग को आंसर करना है कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मान्यता प्राप्त भारत की कौन सी वैक्सीन है। विश्व का पहला वुडन सैटेलाइट किस स्पेस एजेंसी के द्वारा लॉन्च किया गया? आप लोग सोच रहे होंगे कि वुडन का सैटेलाइट क्यों लॉन्च किया जाएगा, क्या जरूरत पड़ रही है जब इतने बड़े बड़े सैटेलाइट हमारे पास में हैं, तो वुडन का, लकड़ी का सैटेलाइट लॉन्च करने की कहां जरूरत पड़ रही है। तो ये सैटेलाइट जो है वो तो लॉन्च किया है किसने? यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने, लेकिन यहां पर वुडन का इसलिए लॉन्च किया गया है कि एक तो इसका वजन कम, ठीक है, इसका जो वेट होता है वो कम होता है। दूसरी बात कि इसमें जो लकड़ी यूज की जाती है वो लकड़ी जो है वो कितना एटमॉस्फेरिक कंडीशंस को फेस कर सकती है और इसके साथ में ही इसका आकार जो है वो भी छोटा होता है। तो इसको लॉन्च कब किया जाएगा? दिसंबर 2021 में न्यूजीलैंड से इसको लॉन्च किया जाएगा। ये ध्यान रखिए, न्यूजीलैंड से जो है वो इसको लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। और लकड़ी जो है वो काफी हद तक तापमान जो है, टेम्परेचर, इसको सहन कर लेती है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि the world's first wooden satellite will launch this year. तो ये जो है ये फर्स्ट वुडन सैटेलाइट है जो कि इस साल लॉन्च किया जाएगा और इसका नाम क्या है? इसका नाम है वीजा वुडसैट। ये नाम जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखना, वनडे एग्जाम्स में ये पूछा जा सकता है। इसे कहा गया है नैनो सैटेलाइट। तो नैनो सैटेलाइट का मीन्स होता है कि काफी छोटा है, मतलब फोर बाई फोर जो है ये इसकी साइज है, चार इंच हम लोग कह सकते हैं कि चार चार इंच जो है ये इसकी साइज है और इसका वेट आप लोग देखिए केवल एक किलोग्राम का ये सैटेलाइट है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसको जो कोट किया गया है वो प्लाईवुड के साथ में कोट किया गया है। ये क्या करेगी कि जो भी बिहेवियर है उसको टेस्ट किया जाएगा, इसकी ड्यूरेबिलिटी को टेस्ट किया जाएगा और जो स्पेस के अंदर एक्सट्रीम कंडीशंस होती हैं उसके लिए कितना सूटेबल है उसको भी टेस्ट किया जाएगा। रेड टूरिज्म किस देश की पहल है? तो आप लोग याद रखना चाइना की रेड टूरिज्म जो है वो इसकी पहल है। बेसिकली यहाँ का जो साइन होता है वो रेड कलर का होता है, ठीक है, और उसी के बेसिस पर यहाँ के जो टूरिज्म है उनको रेड कलर से फिर इनको क्या किया जाता है, पेंट किया जाता है। लेकिन चाइना की ये पॉलिसी है रेड टूरिज्म। किस राज्य के द्वारा कोरोना मुक्त गांव प्रतियोगिता शुरू की गई? तो वो है कौन सा? महाराष्ट्र है, ठीक है, महाराष्ट्र जो है इसके द्वारा शुरू की गई। और वहाँ की जो ग्राम पंचायत है, वहाँ की ग्राम पंचायत को यदि उसने अच्छा काम किया है कोविड के लिए तो इसके लिए उसको क्या दिया जाता है, पुरस्कार भी दिया जाता है। देखिए इसमें क्या होता है कि तीन ग्राम पंचायत जो है उनको चुना जाएगा। पहली जो ग्राम पंचायत है उसको 50 लाख, इसके बाद में दूसरी जो आएगी उसको 25 लाख और तीसरी जो है वो 15 लाख रुपए इसके अंदर दिया जाएगा। तो कोविड के अंदर जिसने अच्छा मैनेज किया है उसको ये दिया जाता है। सूचना प्रौद्योगिकी पर किसकी अध्यक्षता में गठित समिति ने ट्विटर को समन भेजा है? तो आप लोग सबसे पहले ये समझिए कि शशि थरूर के द्वारा ये समिति जो है इसको अध्यक्षता की जा रही है और इसके द्वारा कहा गया है इस कमेटी के द्वारा कि आप जो है वो 18 जून तक हमारे सामने पेश हों और अपना जो क्लेरिफिकेशन है वो दें। लेकिन ये समन भेजा क्यों गया है वो समझिए आप लोग। देखिए कारण है इसका कि 4 फरवरी को जो है, देखिए यहाँ पे डेट मैं आप लोग को बता रहा हूं, 4 फरवरी 2021 को इंडियन गवर्नमेंट ने ट्विटर को ये कहा था कि आप जो है वो 1178 अकाउंट जो है वो डिलीट कर दीजिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इंडिया की सॉवरेनिटी को नुकसान पहुंचा रहे हैं। लेकिन ट्विटर ने इस बात से इनकार कर दिया, उसने मना किया कि हम जो हैं ये अकाउंट डिलीट नहीं कर सकते। फिर इसके बाद क्या हुआ कि जो हमारे पास में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट जो है, एक्ट 2011 में बना था, इसके बाद में इसमें अमेंडमेंट किया 2021 में, और उसके तहत क्या था कि 25 मई 2021 तक, 25 मई 2021 तक जितनी भी ये सोशल आ, सोशल मीडिया जो साइट्स हैं इनको एक ऐसा ऑफिसर नियुक्त करना था जो कि इन सब की देखभाल करे, ठीक है, मतलब इनकी निगरानी करे, देखभाल तो क्या करेंगे ये, तो इनकी निगरानी करे। तो 25 मई जो है वो इसकी लास्ट डेट दी गई थी। बाकी सभी सोशल मीडिया जो साइट्स हैं उन्होंने तो अपॉइंट किए, लेकिन ट्विटर ने ऐसा नहीं किया। तो ट्विटर ने ऐसा क्यों नहीं किया, इसके लिए ही ट्विटर को एक समन भेजा गया है और ये समिति जो है, समिति इसको हेड किया गया है शशि थरूर के द्वारा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं।
कि Indian parliament panel summon Twitter over misuse of its platform. यहां पर आप लोग देखिए कि शशि थरूर के द्वारा इसको क्या किया जा रहा है, हेड किया जा रहा है। टोटल इसके अंदर 31 मेंबर्स हैं, 21 हैं लोकसभा से और 10 मेंबर जो हैं वो राज्यसभा से हैं। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देखिए कि एक वाक्य पहले भी हुआ था कि एम वेंकैया नायडू का जो ट्विटर अकाउंट है उसमें पहले वेरिफिकेशन का साइन आता था, लेकिन अब वो वेरिफिकेशन का साइन जो है वो वहां से हट गया है। तो इतने प्रतिष्ठित व्यक्ति का यहां तक ही नहीं, यही यहीं पे खत्म नहीं होती है। जैसे मोहन भागवत हैं, उनके भी ट्विटर अकाउंट से, इसके साथ में नाइजीरिया के जो राष्ट्रपति हैं उनके भी जो ट्विटर हैंडल है वहां से वेरिफिकेशन का साइन हट गया था। इसके बाद में नाइजीरिया ने ट्विटर को बैन कर दिया अपने कंट्री के अंदर और वहां पर भारत का जो कू ऐप है इसको अलाउ कर दिया था। चलिए, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का है इसमें कौन सा 14वां स्थान है। तो इसमें जो टोटल कंट्रीज हैं, टोटल कंट्री जो है वो इसके अंदर कितनी है, 114। तो 114 कंट्री जो है इसके अंदर भारत का कितना है, फोर्टीन्थ रैंक जो है वो भारत की है। देखिए क्या कहता है ये कि गिविंग इंडेक्स मीन्स कि जब कोविड फैला था तो उस समय उस समय कौन से देश थे जिन्होंने दूसरे लोगों की मदद ज्यादा की है। ठीक है, तो ऐसे कौन से लोग थे कि जो अजनबियों की हेल्प कर रहे हैं, उनको सपोर्ट दिया है, सहारा दिया है, तो यही कहलाएगा क्या, गिविंग इंडेक्स। और इसमें भारत की रैंक कौन सी है, 14 है, काफी अच्छी रैंक इसमें है। आप लोगों को भी मैं बताऊंगा कि जानकर ताजुब होगा कि जितने भी डेवलप्ड नेशन हैं वो इसके अंदर काफी पीछे हट पीछे रह गए हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे आप लोग देखिए कि ये जो है इंडेक्स वो जारी किया जाता है चैरिटीज एड फाउंडेशन के द्वारा, सी ए, सी ए एफ के द्वारा। और 10 साल पहले जो थी वो रैंक 82 थी, उसमें काफ़ी इजाफा हमने किया है। लेकिन इसमें जो टॉप किया है वो है इंडोनेशिया, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडोनेशिया है, फिर केन्या, नाइजीरिया, म्यांमार और ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, तो ये 5 कंट्री जो है इन्होंने टॉप किया है, जबकि अमेरिका, फ्रांस, स्पेन जो अपने आ, अपने आगे डेवलपमेंट के कई सारे उदाहरण पेश करते हैं वो यहाँ पे आकर फैल हो जाते हैं। चलिए, सतत विकास लक्ष्य में कौन सा राज्य सबसे अंतिम पायदान पर है? तो बिहार जो है वो बिल्कुल लास्ट आया था और फर्स्ट जो आया था वो कौन आया था? वो आया था केरल। और ये एसडीजी जो था वो जारी किया गया था किसके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा। और नीति आयोग का गठन किया गया था 1 जनवरी 2015 को गठन किया गया था। बीज मिनी किट जो प्रोग्राम है वो लॉन्च किया गया था किसके लिए? कि जितनी भी दलहन की फसलें हैं, मतलब दालें जो हैं वो, और जिनसे तेल निकाला जा, तेल निकाला जाता है, मतलब तिलहन जो फसलें हैं इनके उत्पादन को, प्रोडक्शन को कैसे बढ़ाया जाए, इसके लिए किसानों को जो है वो फ्री के अंदर इनके किट दिए जाएंगे, इनके सीड्स जो हैं इनके किट दिए जाएंगे और वो बहुत ही बेहतरीन किट रहेंगे। वैक्सीन व दवाओं की आपूर्ति करने में मेडिस मेडिसिन्स फ्रॉम स्काई प्रोजेक्ट, ठीक है, तो मेडिसिन्स फ्रॉम स्काई प्रोजेक्ट जो है वो किस राज्य का है, तो वो किसका है, तेलंगाना का है, ठीक है। तो वैक्सीन के साथ साथ में मेडिसिन जो है वो भी क्या की जाएगी, ड्रोन के द्वारा सप्लाई की जाएगी। तो आप लोग देख सकते हैं कि एक बॉक्स जो है वो ड्रोन के नीचे बांध दिया गया है और फिर ये क्या करेगा कि एक जगह से दूसरी जगह ये क्या करेगा, फ्लाई करेगा। लेकिन क्या ये सब इतना आसान है? क्या ड्रोन को जो है वो खुले आसमान में छोड़ना खतरनाक नहीं होगा? सोच के देखिए। सबसे पहले तो यहाँ पे जो एयर स्पेस है वो कहीं ना कहीं इसके द्वारा ऑक्यूपाइड किया जाएगा, तो इसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन जो हैं वो भी निर्मित हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मेडिसिन फ्रॉम स्काई जो है ये इस तरीके का पहला प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो जितने भी गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल पीएससी जो हैं वहां पर वैक्सीन्स और दवाओं को क्या किया जाएगा, भेजा जाएगा, ठीक है। और इसको जो अनुमति दी है ड्रोन को वो सिविल एविएशन मिनिस्ट्री जो है इसके द्वारा यहाँ से अप्रूवल ली जाती है। और यहाँ पे देखिए अनमैन्ड एयरक्राफ्ट सिस्टम रूल्स 2021 रिसेंटली ये बना ही था और उसके तहत ही ये सब जो है वो परमिशंस दी गई हैं। अब जो है वो हो सकता है कि थर्ड वेव जो है उसका सामना हम लोग करें, तो उससे पहले ही सारे मैनेजमेंट जो हैं वो किए जाना ज़रूरी है। तो ड्रोन्स को हम लोग कहते हैं कि ये अनमैन्ड एरियल व्हीकल हैं। इसके साथ में ही ये तीन तरह के, के होते हैं। कौन से कौन से होते हैं? एक तो देखिए, एक तो होते हैं रिमोटली, यानी कि जो रिमोट से वर्क करते हैं, ठीक है। फिर होते हैं ऑटोनोमस, मतलब ऑटोमेटिक जो वर्क करते हैं, इसमें सेंसर्स लगे रहते हैं, ये ऑटोमेटिक पहले से ही इसकी लोकेशन जो है वो फीड कर दी जाती है। फिर है मॉडल, मॉडल मतलब कि ऑटोमेटिक भी और रिमोट से भी ये वर्क करते हैं। यहाँ पर हम लोग फाइव कैटेगरीज के अंदर रिमोट जो अनमैन्ड एरियल व्हीकल होते हैं ड्रोन, उनको पांच पार्ट में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। नैनो को वजन के अनुसार 250 ग्राम का होता है, फिर माइक्रो, स्मॉल, मीडियम और लार्ज। यहाँ पे आप लोग देखिए कि ड्रोन रेगुलेशन 2018 के अंदर बनाए गए थे और इसके अनुसार रेड जोन जो होता है वहां पर ड्रोन को उड़ाने की अनुमति नहीं होती, क्योंकि हो सकता है कि वो जो एयरक्राफ्ट्स हैं उनसे टकरा जाएं। येलो जोन के अंदर आप जो है वो परमिशन लेकर और फिर ऐसा कर सकते हैं। जबकि ग्रीन जोन मतलब ये हाइट के अकॉर्डिंग है, तो ग्रीन जोन जो है वहां पर आप बिना किसी परमिशन के ड्रोन जो है इसको फ्लाई कर सकते हैं। किस राज्य के द्वारा वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड को स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? तो वो है राजस्थान सरकार के द्वारा, ठीक है। जैसे चिरंजीवी योजना है वो भी राजस्थान सरकार की है। और ब्लैक फंगस को ब्लैक फंगस को सबसे पहले एपिडेमिक जिस स्टेट ने घोषित किया था वो कौन सा था? वो राजस्थान ही था। तो आप लोग देखिए कि ऐसा करने वाला राजस्थान जो है वो देश का देश का पहला राज्य है, पहला ही ऐसा बोर्ड होगा। अब इसकी स्थापना जो है वो चार से पाँच महीनों के अंदर कर दी जाएगी। इससे क्या होगा कि जितनी भी जो छात्र हैं उनको वैदिक शिक्षा, मतलब जो हमारे प्राचीन काल में जो शिक्षाएं चली आती थी ऋग्वेद के अंदर, यजुर्वेद के अंदर, वो शिक्षाएं दी जाएंगी और योग से जो है वो कनेक्ट किया जाएगा। आपको पता है कि 21 जून जो है वो योग दिवस आने वाला है। किस देश ने नकली सूरज बनाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो वो चाइना के द्वारा नकली सूरज बनाकर क्या बनाया गया है, विश्व रिकॉर्ड जो है वो बनाया गया है। इसमें क्या हुआ है कि इन्होंने केवल 12 सेकंड तक ही एक टेम्परेचर जो है उसको गेन किया है, ठीक है, 12 सेकंड तक, 12 सेकंड से फिर इन्होंने 101 सेकंड तक ये लेके गए थे। और ये जो टेम्परेचर था वो कितना था, 120 मिलियन डिग्री सेल्सियस ये टेम्परेचर था। और इस प्रोजेक्ट का नाम क्या था, EAST project, E A S T. EAST project जो है मतलब experimental advanced super conducting tokamak, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट का नाम आप लोग याद रखना, ईस्ट प्रोजेक्ट ये है। चलिए बड़े हम लोग आगे। ईरान का सबसे बड़ा युद्धपोत कौन सा था जिसमें आग लग गई और वो ओमान की खाड़ी के अंदर डूब गया था? तो वो कौन सा था? वो था खर्ग। खर्ग आप लोग याद रखना, ये ईरान का सबसे बड़ा युद्ध पोत था। चलिए, डगमारा जो जल विद्युत परियोजना है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट जो है वो कहां पर स्थित है? वो बिहार के अंदर स्थित है। और ये जो प्रोजेक्ट है इसकी कुल क्षमता कितनी है? 130 मेगावाट है। और किस नदी के ऊपर है? यह है कोसी रिवर के ऊपर ये डगमारा परियोजना जो है वो बनाई गई है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि Bihar science MOU member of sorry memorandum of understanding, तो ये जो है वो एनएचपीसीएल के साथ में, national hydroelectric power corporation limited के साथ में क्या किया गया है, ये एमओयू साइन किया गया है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि Dagmara multipurpose hydro power project, multipurpose का मीन्स है कि आप इसे इरिगेशन के यूज में भी ले सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी जो है वो भी इसे प्रोड्यूस की जा सकती है। तो कोसी रिवर कहाँ पे, सुपौल डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये बहती है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आपको धुंधला दिखाई दे रहा होगा, लेकिन एक थोड़ा सा अच्छा मैप है। यहाँ पर कोसी नदी जो है वो अपना मार्ग परिवर्तित कर रही है, अपना जो कोर्स है उसको बार बार चेंज करती है। बेसिकली इसका ओरिजिनल कोर्स तो ये है, लेकिन फिर इसने डाइवर्सिफाइड कर दिया इसको इस तरीके से, फिर और जो है वो अपना मार्ग परिवर्तन कर लिया। और मार्ग परिवर्तन करने से बार बार जो है इसके अंदर क्या आती है, बाढ़ आती है। देखिए मान लीजिए कोई नदी बह रही है और वो नदी जो है वो अपने साथ में सेडिमेंट्स लेके आती है जो कि अपने नदी के बहाव क्षेत्र के अंदर, ठीक है, कैचमेंट एरिया जो रहता है उसके अंदर जमा हो जाता है। जमा होने से नदी का जो पानी है वो बाहर की तरफ बिखरने लगता है और छोटी छोटी बस्तियां जो होती है वो इसमें डूबने लगती है, इसीलिए नदी के अंदर बाढ़ आती है। The green gold collection window जो है वो किस उत्पाद के लिए, कौन से प्रोडक्ट के लिए शुरू की गई है? वो है किसके लिए, बैम्बू के लिए।
बांस के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर बांस से बने हुए उत्पाद जो है इनको क्या किया जाएगा, इनको आगे बढ़ाया जाएगा और इसके लिए कैसे इस बांस को उगाया जाए, कैसे इसको आगे बढ़ाया जाए, इसके लिए एक विंडो जो है वो निर्मित की गई है। इंटरनेशनल एयरपोर्ट काउंसिल के द्वारा किस एयरपोर्ट को ग्रीन एयरपोर्ट की सूची में शामिल किया गया है, तो वो कौन सा है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है इसको शामिल किया गया है। क्यों? क्योंकि इसने फ्यूल कंजप्शन जो है प्लेन्स का वो काफ़ी किया है। इसके साथ में ही ग्रीन जो एयरपोर्ट है इसके नज़दीक क्या किया है, जितना भी प्लास्टिक जो कचरा होता है इसको कंट्रोल किया है और इसी कारण इसको क्या दिया गया है, ग्रीन एयरपोर्ट की सूची में शामिल किया गया है। ये भारत का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। पूछे सबसे छोटा एयरपोर्ट कौन सा है, तो वो है तिरुचि एयरपोर्ट। इसके साथ में सोलर पावर जो एयरपोर्ट है वो कौन सा है, वो है कैंपेगौड़ा। और सबसे ऊंचाई पर स्थित जो है वो है कुशोक एयरपोर्ट लद्दाख के अंदर स्थित है। बिहार के जर्दालू आम को किस देश में निर्यात किया जा रहा है, तो वो है यूनाइटेड किंगडम के अंदर, ठीक है। तो बिहार का ये जो जर्दालू आम है इसको 2018 के अंदर जीआई टैग दिया गया था, ज्योग्राफिकल इंडिकेटर जो है वो इसको दिया गया था। और इसकी विशेषता ये है कि इसका जो रस होता है यानी कि इसमें मिठास जो है वो कंपेयर टू अदर जो मैंगोज आम जो हैं उनकी अपेक्षा ज़्यादा होती है। तो यूनाइटेड किंगडम के अंदर इसको सप्लाई एक्सपोर्ट जो है वो किया जा रहा है। देखिए जापान के अंदर हम लोग क्या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, वो है टूना फिश। तो टूना फिश जो है इसको लक्षद्वीप के ऊपर प्रोड्यूस किया जाता है, वहां पर ये पाई जाती है टूना फिश, और इसको कहां पर, जापान की राजधानी टोक्यो के अंदर एक्सपोर्ट किया जा रहा है। तो आप लोग यहाँ पे न्यूज देख सकते हैं, फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली बार ही ऐसा हो रहा है कि भागलपुर जो है वहां से यूके के अंदर क्या किया जा रहा है, इसको एक्सपोर्ट किया जा रहा है। देखिए यहाँ पे यूके और इंग्लैंड के अंदर आप लोग फर्क समझिए। यहाँ पे इंग्लैंड पे मैं लिखता हूँ, इंग्लैंड के सामने वन, वेल्स के सामने टू, स्कॉटलैंड के सामने थ्री और इसके साथ में नॉर्दर्न जो आयरलैंड है यहाँ पे लिखता हूं मैं फोर। तो one plus two plus three plus four is equal to UK. समझ गए आप लोग, ठीक है। तो इसको तो कहते हैं यूके। और ये जो आप लोग देख रहे हैं ये इंग्लैंड अलग होता है। और जबकि पूरे को हम लोग यदि काउंट कर ले, छोटे मोटे आइलैंड जो है सबको हम लोग काउंट कर लें, तो इसे कहते हैं हम लोग ब्रिटिश आइलैंड्स कहते हैं, ठीक है, या हम लोग कहें ग्रेट ब्रिटेन कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के द्वारा जो खिलाड़ी ओलंपिक में कोविड नाइन्टीन संक्रमित पाए गए हैं तो उन्हें कौन सा मेडल देने का निश्चय किया है, तो उनको दिया जाएगा कौन सा, सिल्वर मेडल। तो क्या सभी को दिया जाएगा? नहीं। देखिए मान लीजिए कोई खिलाड़ी जो है वो फाइनल मैच तक पहुंच गया है, मतलब उसने सेमीफाइनल जो है वो खेल लिया है और सेमीफाइनल खेलने के बाद उसमें ये तो योग्यता डेवलप हो गई है कि हाँ इसने कुछ मेहनत की है, तो उसको क्या किया जाएगा, सिल्वर मेडल दिया जाएगा।
लेकिन सेमीफाइनल जीतने के बाद अब उसको क्या हो गया है, कोविड हो गया है, और कोविड होने के कारण अब तो वो फाइनल नहीं खेल पाएगा ना, तो अब क्या होगा कि उसको क्या दिया जाएगा, सिल्वर मेडल दिया जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक जो समिति है इसके द्वारा ये डिसीजन जो है वो लिया गया है कि जितने भी जो एथलीट हैं वो कोविड नाइन्टीन संक्रमित पाए जाते हैं तो उनको सेमीफाइनल के बाद जो है वो क्या दिया जाएगा, इनको सिल्वर मेडल दिया जाएगा। चलिए आज का StudyGlows क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि डब्ल्यू एच ओ के तो who has been appointed as the chairman of the executive board of W H O. तो आप लोग को मुझे, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर इसका आंसर देना है। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, कोई भी आपकी क्वेरी हो तो मुझे पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आप लोगों को ये सारे क्वेश्चन की क्विज जो है वो भी अवेलेबल होगी और इसके साथ में pdf जो है विथ आंसर्स वो भी शेयर कर दी जाएगी। चलिए StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को और ऐप पर जरूर जाना, काफी बेहतरीन कोर्सेज जो हैं वो आप लोगों के लिए अवेलेबल करवा दिए गए हैं। चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।